हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं Neha.
हेलो एवरीवन, मैं हूं Prateek.
और welcome to our channel Prateek and Neha. आज हम आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें शेयर करेंगे और हम रहते हैं यूके में, सो जो हमने अपने एक्सपीरियंस से महसूस किया कि जो लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, जो भी यहाँ पढ़ने के लिए आना चाहते हैं या नौकरी करने के लिए आना चाहते हैं, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। सो मेरे हस्बैंड यहाँ पर काफी सालों से रह रहे हैं, उन्होंने यहाँ पर अपनी पढ़ाई की है और वो घर के बिल्स और बाकी चीजों को अच्छे से समझते हैं। तो मैं उनसे कुछ क्वेश्चंस करूंगी एंड वो इसका जवाब देंगे एंड आई थिंक वो, अ, अ, इससे आप लोगों की मदद होगी एंड आप लोग समझ भी जाएंगे कि क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, पहला क्वेश्चन मैं अपने हस्बैंड से ये पूछना चाहूंगी कि आप यहाँ पर क्यों आए?
तो मैं यहाँ पर 2012 में आया था और मैं सबसे पहले यहाँ पर इंटर्नशिप के लिए आया था जर्मनी से। जर्मनी में मैंने अपना मास्टर्स किया था मॉलिक्यूलर लाइफ साइंसेस में। फिर उसके बाद मुझे लगा कि माइक्रोबायोलॉजी एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और मुझे उसमें पीएचडी करनी चाहिए। तो मुझे जब सबसे पहले मैंने स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई किया था और मुझे सबसे पहले जो स्कॉलरशिप मिली थी वो यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम में मिली थी। तो मैंने सोचा मेरी पढ़ाई जल्दी हो जाएगी ख़त्म, पीएचडी जल्दी ख़त्म हो जाएगी, तो मुझे बर्मिंघम में ज्वाइन करना चाहिए। तो उस समय मैंने अपनी पीएचडी ज्वाइन करी और अब मैं, मैं एज अ साइंटिस्ट यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम में काम कर रहा हूँ। तो मैं आपको काफ़ी कुछ बताऊंगा आगे, ये इसने क्वेश्चंस तैयार किए हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। बट फिर भी मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि अगर आपको यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम में आना है या फिर यूनिवर्सिटी किसी भी यूके की किसी भी यूनिवर्सिटी में आप आना चाहते हैं तो आप मुझे एक बार लिख के बताएं और हम लोग उस पर एक वीडियो बनाएंगे या आपका, आपकी कोई भी क्वेरी होगी वो हम उसे सॉल्व करेंगे। इवन आपका वर्क रिलेटेड या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बताएं, तो हम उसमें या फिर वीज़ा के थ्रू या फिर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है वीज़ा में या फिर कहीं पर भी, तो एक बार आप बताएं, हो सकता है मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन हो जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दे।
सो, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आपने यहाँ आने के लिए क्या तैयारियां की और यहाँ आने के लिए आपने कौन सा वीजा अप्लाई किया?
तो यहाँ पर मैं एज अ स्टूडेंट आया था, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। तो स्टूडेंट के लिए यहाँ पे एक टीयर फोर वीज़ा होता है, वो एक Point based system visa होता है। तो उसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं जो कि कैस लेटर, जो कि एक एक्सेप्टेंस ऑफ स्टडीज सर्टिफिकेट होता है, वो हमें यूनिवर्सिटी से मिलता है, वो एज अ ऑफर लेटर होता है, वो हमें चाहिए होता है। प्लस एक ऑफर और साथ में हमें कोई फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स दिखाने होते हैं, जैसे कि आप स्कॉलरशिप का लेटर दे सकते हो, चाहो तो आपके पास अगर कुछ फाइनेंशियल फंडिंग है या फिर आप खुद से फंडिंग अरेंज करके आ रहे हो तो वो सारे लेटर्स हम दिखा सकते हैं और उसके बेसिस पे हमें वीजा मिलता है। प्लस अब मैं उसके बाद वर्किंग चालू करी तो उसके बाद मैंने यहाँ पर स्विच किया टीयर टू वीजा में, बट यहाँ पे वर्किंग के लिए काफी सारे वीजाज हैं, तो वो भी सारे Point based system visas हैं, जैसे कि tier one, tier two, tier four. Tier four तो खैर स्टूडेंट है, लेकिन टीयर फाइव भी एक वीजा है।
तो इसमें जो है हमें एक सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप चाहिए होता है, यानी कि एक जॉब ऑफर चाहिए होता है। तो जॉब ऑफर जो हमें मिलता है, तो जब जॉब ऑफर हमने दिया, हमने जब उस जॉब ऑफर को एक्सेप्ट किया, तो वो हमसे पूछते हैं आप बाहर से आ रहे हैं या फिर आप यूके से ही हैं। अगर हम बाहर से आ रहे हैं तो हम लोगों के पास एक सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप लेटर भेजते हैं। वो वो लेटर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसी से इंफॉर्मेशन हमें वीज़ा की एप्लीकेशन में भरनी होती है। ठीक है, अब आप सोचेंगे कि वर्क में क्या हमें कोई फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट दिखाने हैं, तो आपको नहीं दिखाने हैं क्योंकि सर्टिफिकेट स्पॉन्सरशिप में आपके सारे फाइनेंशियल चीज़ें सब कुछ लिखी होती हैं कि आपको कितना मिलने वाली है सैलरी और क्या क्या होने वाला है। तो आपको कुछ नहीं दिखाना है उसमें, सिर्फ आपको सर्टिफिकेट स्पॉन्सरशिप देना है, आपके सारे आईडी प्रूफ देने हैं जैसे कि पासपोर्ट वगैरह। और अगर आप डिपेंडेंट्स को ला रहे हैं तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, मेरे ख्याल से उसका भी अगला क्वेश्चन है। और बाकी इन वीज़ाज में शायद अभी कुछ अपडेट्स हुए हैं, ठीक है, लेकिन जो कि मैं स्टूडेंट्स के बारे में तो जानता हूं, लेकिन मुझे वर्क के बारे में मेरे ख्याल से कोई चेंज नहीं हुआ है। तो स्टूडेंट्स में जो चेंज हुआ है वो सिंपल चेंज हुआ है कि अभी भी सेम है कि आपको कैश लेटर और आपको क्या नाम से फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ेंगे, उसके बेसिस पे वो पहले पॉइंट्स देते थे। वो पहले शायद 40 पॉइंट्स थे, अब उन्होंने 70 पॉइंट्स कर दिए हैं। तो उन्होंने क्या कर दिया है कि कैश लेटर के 50 पॉइंट्स कर दिए हैं। अगर आपके पास इंग्लिश कोई सर्टिफिकेट है तो उसके 10 पॉइंट्स कर दिए हैं और फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स के 10 पॉइंट कर दिए हैं। तो अगर आपके पास ये सब है तो आपको Student visa बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, अब Work visa में सिर्फ आपको स्पॉन्सरशिप लेटर चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ आईडी सबमिट करें और आपका जो है आप तुरंत BRP और सब कुछ इश्यू हो जाएगा।
सो, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि अगर कोई अप्लाई करके फिर वीजा लेकर यहाँ आ जाता है तो ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो सबसे पहले उसको यहाँ पर आकर करनी पड़ सकती हैं विद इन टेन डेज या विद इन वन मंथ कंप्लीट करनी पड़ती हैं?
अच्छा, तो आप जैसे हम किसी भी कॉमनवेल्थ कंट्री से आ रहे हैं या किसी भी कंट्री से नॉर्मली हम यहाँ यूके आ रहे हैं, चाहे हम जॉब के लिए आ रहे हों चाहे हम स्टूडेंट पर्पज से आ रहे हों, हमें सबसे पहले यहाँ पर आके अपना BRP कलेक्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे नॉर्मली वीज़ा जो है वो एक साल से ज़्यादा जब होते हैं तो हमें एक BRP मिलता है जो कि बायोमेट्रिक रेसिडेंस परमिट कार्ड होता है। वो हमें कार्ड ज़रूरी लेना होता है, क्योंकि अगर हमारा छः महीने का वीज़ा है या उससे कम का वीज़ा है तो वो नॉर्मली स्टिकर के फॉर्म में वो पासपोर्ट में लगा होता है। तो वो कलेक्ट करने के लिए, वो वो कार्ड कलेक्ट करने के लिए हमें या तो एक पोस्ट ऑफिस बताना होता है कि हम कहाँ से कलेक्ट करने वाले हैं, या फिर आप अपने वर्क या यूनिवर्सिटी से वो कलेक्ट कर सकते हैं विद इन टेन डेज। अगर आप वो टेन डेज में नहीं कलेक्ट करेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी, थोड़ा और पैसा देके आपको फिर से BRP के लिए इशू करवाना पड़ेगा। तो वो सब में ना फंसने की बजाय आप यहाँ पर सीधे टेन डेज के अंदर उसे कलेक्ट कर लें। इसके बाद हमें यहाँ पर अपनी आईडीज मेंटेन करनी है। तो आईडीज क्या है कि अभी आप सोचोगे पासपोर्ट तो हमारे पास है तो और कौन सी आईडीज, आईडीज हमें चाहिए लोकल आईडी प्रूफ, क्योंकि हमें यहाँ पर अगर कुछ भी काम शुरू करना है, जैसे कि हमें बैंक में अगर हमें अकाउंट खोलना है या फिर हम कोई भी कोई भी काम करना चाहते हैं, इवन NHS में अपना रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं या फिर कुछ भी करा रहे हैं, तो हमें अपनी आईडी हमें चाहिए, लोकल आईडी प्रूफ, वो सब मांगेंगे। उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें नेशनल इंश्योरेंस नंबर के लिए अप्लाई करना होगा। तो नेशनल इंश्योरेंस नंबर यहाँ पे हम उस नंबर को यूज करके कहीं पर भी काम कर सकते हैं। जैसे हम कहीं पर भी काम करते हैं एज ए स्टूडेंट या नॉर्मल वर्क, वो हमसे एक एनआई नंबर मांगते हैं। उस एनआई नंबर को इश्यू होने में अराउंड फोर्टीन डेज लगते हैं और उसके लिए हमारे पासपोर्ट ही जरूरी होता है, पासपोर्ट और BRP. तो उससे हमें एक एनआई नंबर मिलता है और वो नंबर को यूज करके हम सेकंड काम जो करेंगे वो है इलेक्टोरल रजिस्टर में अपना रजिस्ट्रेशन करना, जो कि यहाँ की इलेक्शन रिपोर्ट, इलेक्शन लिस्ट होती है, उसमें अंदर सारे इलेक्टर्स होते हैं, तो हमें उसके अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करना है, क्योंकि हम लोग कॉमनवेल्थ सिटीजन्स हैं, तो कॉमनवेल्थ सिटीजन यहाँ पर अपना वोट डाल सकते हैं, तो वो एज अ इलेक्टोरल रजिस्टर में अपना रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। तो अब ये सब हो गया। इसके बाद हमें एक सेकंड प्रूफ भी जरूरी होता है। वो सेकंड प्रूफ हमारा कोई एक इलेक्ट्रिसिटी का बिल या काउंसिल टैक्स का बिल या फिर कोई भी नॉर्मल यूटिलिटी बिल्स या फिर कि पानी का बिल या फिर आपके ब्रॉडबैंड का बिल, ये सब चीजों में हो जाता है। तो हमें ये सब इलेक्ट्रल रजिस्टर में हो गया, तो आपको नेक्स्ट काम जो करना है वो सिटी काउंसिल को बताना है कि हम यूके आ चुके हैं, अब आप हमारा सिटी काउंसिल टैक्स हमारा लेना चालू कर दें, क्योंकि अगर आप नहीं देते हैं तो वो आपको फाइन मारेंगे। हमें इससे बचने के लिए सीधा सीधा सिटी काउंसिल टैक्स को बताना है, उन्हें सिटी काउंसिल को बता के वो टैक्स बिल हमें मिल जाएगा, तो वो as a form of ID हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब हमारे पास लोकल आईडी आ गई। हम चाहें तो एक ड्राइविंग लाइसेंस भी बनवा सकते हैं प्रोविजनल तौर पे, तो उसमें हमें सिर्फ एक BRP कार्ड और अपना पासपोर्ट में से कोई भी एक चीज सबमिट करनी होती है कि हमें अपना ड्राइविंग लाइसेंस लेना है, और उसके लिए शायद फोर्टी थ्री पाउंड या फीस है ऐसी कुछ है, और वो उससे हमारे ड्राइविंग लाइसेंस भी तैयार हो जाता है। इतनी आईडीज आपके लिए काफी हैं। अब आप अपना बैंक अकाउंट खोल सकते हैं, ठीक है, आप NHS में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं सारे ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, क्योंकि आपने जब आपने वीजा अप्लाई किया था तो आपने एक आईएचएस के लिए पैसा भी दिया होगा, वो आईएचएस है इमिग्रेशन हेल्थ सरचार्ज बोलते हैं, वो NHS के लिए होता है, ठीक है। तो अब ये सब हमारे पास हो गया, तो हमें ये चीजें काफी जल्दी हमें करनी पड़ेंगी, क्योंकि हम या तो काम करने वाले हैं या हमें अकाउंट में पैसा रखना है या कुछ भी करना है, तो उसके लिए ये चीजें बहुत जरूरी हैं। और ये विद इन टेन डेज अगर हो जाए तो अच्छा है, लेकिन विद इन फिफ्टीन डेज लग जाएगा, क्योंकि आपका एनआईएम जब तक इशू नहीं होगा तब तक आपको कुछ नहीं हो, कुछ नहीं आप कर सकते, कोई आईडी नहीं मिलेगी, तो उसके थ्रू आप सब कुछ ले सकते हैं। फिर आप नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लें।
हाँ, तो ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहा। इस, इस जो इन्होंने बताया उस पर बहुत ही ज्यादा गौर करें। और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि यहाँ पर जो आ रहे हैं वो अपने लिविंग के लिए कैसे देखें, क्या करें, कौन सी बेस्ट प्लेस रहेगी, कहाँ वो सर्च कर सकते हैं और विद इन कितने बजट में उनको घर मिल सकता है रहने के लिए।
अच्छा, खैर बजट की बात करें तो बजट हर किसी का डिफरेंट होता है। अब स्टूडेंट के पास इतना बजट नहीं होगा, अगर फाइनेंशियल हेल्प मिल जाए पेरेंट्स तो बेहतर है, लेकिन अगर आप स्कॉलरशिप पे हैं तो अभी आपके पास इतना बजट नहीं होगा कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्लेस जो है उसे रेंट कर पाएँ। तो नॉर्मली रेंट के लिए यहाँ पे तीन वेबसाइट जो हैं वो सबसे ज़्यादा फेमस हैं, वो है जूपला, राइट मूव और प्राइम लोकेशन। इन तीन पे आपको कहीं ना कहीं कोई भी एक, अगर आप बेडरूम शेयर करना चाहें, एक सिर्फ एक रूम शेयर करना चाहें किसी सिक्स बेडरूम या एट बेडरूम house में, या फिर कोई भी फ्लैट में या कहीं पर भी, या फिर आप एक स्टूडियो अपार्टमेंट भी ले सकते हैं, ठीक है, या फिर आप वन बी एच के फ्लैट भी ले सकते हैं, ठीक है। हर तरीके के फ्लैट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे इन वेबसाइट्स पे। अब आपके बजट के हिसाब से होंगे कि आप यहाँ पे उसमें मेंशन कर दें कि आपको कितने से कितने तक के कितने आप देखना चाहते हैं और किस एरिया में देखना चाहते हैं। अब वही है कि अगर आप यूनिवर्सिटी के पास रहते हैं जहां पर पढ़ना हो या फिर आपको काम करना हो कहीं पे ऐसी जगह पे या सिटी सेंटर में आप रह रहे हैं, तो वो प्लेसेस काफी एक्सपेंसिव होंगी, ठीक है। तो मैं मैं अगर सजेस्ट करूंगा तो थोड़ी सी दूर, मतलब तीन चार माइल के रेडियस के बाहर वहां से आप वहां पे रहें तो आपको थोड़ा मतलब अपने बजट में थोड़ी चीजें मिलना चालू हो जाएंगी और आपको अच्छी प्लेसेस मिल जाएंगी रेंट पे। तो मैंने जो सबसे पहले आया था तो मेरा मैंने जो सबसे पहला अपना एक रूम लिया था एक house में, वो मैं चार लोगों के साथ शेयर करता था और मेरे रूम की कॉस्ट थी टू एटी पाउंड्स, ठीक है। उसके अलावा बिल्स अलग थे। तो वो मेरा, अगर मैं आपको कहूँ कि मेरा खुद का बजट जो है रहने पे लगता था अराउंड थ्री ट्वेंटी फाइव पाउंड्स लगता था सिर्फ रहने के लिए, मतलब accommodation चार्जेस।
सो, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि आपको कौन से यहाँ पे इम्पोर्टेंट Expenses लगते हैं यहाँ आने पर, कि कौन कौन से Expenses हो सकते हैं एक स्टूडेंट पे, स्टूडेंट के लिए या फिर एक वर्किंग किसी के लिए भी।
सबसे बड़ा एक्सपेंस जो है वो है रहना। accommodation सॉल्व हो जाए सब कुछ सॉल्व हो गया, ठीक है। स्टूडेंट के लिए सबसे बेस्ट चीज है कि उसका काउंसिल टैक्स देना नहीं है, वो काउंसिल टैक्स से एग्जेम्प्ट है, ठीक है। बस उसे काउंसिल टैक्स, काउंसिल को बताना है कि मैंने यहाँ पे आ गया हूं, मैं इस घर में रह रहा हूं, ताकि वो आपको एक बिल भेज सकें जिसपे लिखा हो कि आप एग्जेम्प्ट हो। नहीं तो वो आपको ना हैरेस करते रहेंगे कि बार बार कि आपने आपको इतना पैसा देना है, आपको ये करना है, वो करना है। और मेरे साथ भी हो चुका है, मुझे मतलब उन्होंने समन्स भी भेजे कि आप, आप आपको जो है हम लीगल प्रोसीडिंग्स में भी डाल सकते हैं। तो मैंने मैंने जबकि उन्हें बता चुका था, खैर उन्होंने बाद में उसे सॉल्व कर दिया वो इश्यू। तो वो जीरो बिल है, ये तो पक्का है, स्टूडेंट्स को कोई पैसा नहीं देना काउंसिल टैक्स का। अब काउंसिल टैक्स का बाकी पैसा जो है वो वर्किंग ग्रुप्स को देना होता है। तो एक घर से कोई भी एक बंदा काउंसिल टैक्स दे सकता है। अब चाहे तो वो लोग शेयर कर लें उस काउंसिल टैक्स को। अब जैसे मेरे केस में है तो मैं अपना काउंसिल टैक्स भरता हूँ। हम लोगों का काउंसिल टैक्स आता है अराउंड ट्वेल्व फिफ्टी पाउंड्स पूरे साल का। तो इट्स नॉट एक्सपेंसिव, लेकिन अच्छा है, ठीक है। तो आपका मेन जो खर्चा है ना वो रहने का है, accommodation, काउंसिल टैक्स और आपका ग्रोसरी शॉप्स। तो ग्रोसरी शॉपिंग जो है अब वो डिपेंड करता है आपकी फैमिली साइज पे। अब स्टूडेंट्स की बात करें, जब मैं यहाँ पे स्टूडेंट था तो मेरा बजट मैक्सिमम जो है मेरे 22 टू 25 पाउंड्स पर वीक लगता था मैक्सिमम, मतलब इससे ज्यादा मुझे लगता नहीं मैंने कभी दिया, ठीक है। अब वो ही बात है कि अगर स्टूडेंट भी चाहे, अगर आप बाहर पार्टी करते हैं या फिर कुछ भी आप अगर और कुछ करते हैं तो उसमें जो है वो आपका एक्सपेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, तो मतलब मैं इतना ज्यादा पार्टीज में इन्वॉल्व नहीं था। हाँ ठीक है, मैं कभी दो महीने में कहीं पे बाहर गया तो उसमें थोड़ा एक्सपेंस बढ़ गया, लेकिन ग्रोसरी शॉप्स में मेरा ट्वेंटी फाइव पाउंड से ज्यादा कभी खर्चा नहीं आया एज ए स्टूडेंट। बट अब फैमिली साइज जब बढ़ा और अब परी भी हम लोगों के साथ है, तो अब जो है अब आप समझ लें मेरा हम हर वीक का जो है लगभग हंड्रेड एंड टेन पाउंड्स तक मैक्सिमम आ जाता है, ठीक है। इसके बाद आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल, आपका ब्रॉडबैंड का बिल, आपका क्या नाम से गैस का बिल, आपका वाटर बिल, ये सब ऐड करें तो इनमें काफी खर्चा इनमें भी हो सकता है। लेकिन ये भी आपकी आपकी उस पे है कि आप कितना, आप अगर कंट्रोल करेंगे तो आप बचा सकते हैं, हैं और मतलब आपका सब कुछ आप ही पे है मेनली। लेकिन इतना जो मेन खर्चा है वो जैसे कि मैंने बोला वो अभी भी सिर्फ accommodation ही है।
तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन यही होगा कि जब बीवी और बच्ची की बात आई गई है तो आपने मुझे यहाँ लाने के लिए कौन सा वीजा अप्लाई किया, और जब हमारी बेटी हुई तब हमने उसका वीजा और वीजा कौन सा वीजा बनवाया, तो इस बारे में थोड़ा बताएं।
अच्छा, जब मैं Neha को यहाँ पर लाया था तो मैं स्टूडेंट था उस टाइम, मैं फाइनल ईयर पीएचडी में था। तो मैं अपने स्टूडेंट्स जो हैं, जो कि जिनके जो पढ़ना चाह रहे हैं यहाँ पर एक साल से ज़्यादा के कोर्सेज हैं, वो यहाँ पर अपने पार्टनर्स को ला सकते हैं, हैं और वो अपने एज अ डिपेंडेंट ला सकते हैं यहाँ पर। लेकिन उन लोगों को भी कुछ एक्स्ट्रा दिखाना होता है, जैसे कि फाइनेंशियली कि वो वो फाइनेंशियल स्टेबल हैं कि उनके पास around six fifty pounds per month except London को छोड़ के और कहीं पर भी उन्हें सिक्स फिफ्टी पाउंड्स पर मंथ वो मेंटेन कर सकते हैं। तो उन्हें ये दिखाना होता है कि मेरे पास इतना पैसा है कि मैं अपने पार्टनर को सपोर्ट कर पाऊंगा। तो मैं स्टूडेंट पर जब लाया था तब वो टीयर फोर डिपेंडेंट वीज़ा था। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर स्विच किया था तो वो एक टीयर टू डिपेंडेंट वीज़ा था। अब टीयर टू डिपेंडेंट में फिर हमें कुछ नहीं, बस वहाँ पर यूनिवर्सिटी को बताना होता है कि हमें अपनी फैमिली का भी मेंटेनेंस उसमें चाहिए, मतलब वो उस पर टिक करेंगे, एक लेटर होता है जो मैंने बताया आपको सर्टिफिकेट स्पॉन्सरशिप, उस पर टिक कर देंगे कि आपकी फैमिली का भी मेंटेनेंस वो देना चाह रहे हैं, ठीक है। और बस वो लेटर लगता है और बाकी कुछ नहीं। और उसके बाद सिर्फ काफ़ी प्रॉब्लम्स मतलब हम लोगों को जब आई थी वो थी मेन जब Neha ने अपना नाम मतलब सरनेम अपना यहाँ पर चेंज किया था, तो उसमें क्या क्या लीगल रिक्वायरमेंट्स मतलब थी और क्या हमें करना पड़ा उसके लिए, उसका मैं आपको बाद में भी बता सकता हूँ अगर आप चाहें तो।
जी।
और परी का हम लोगों ने यहाँ पर पासपोर्ट बनवाया था और पासपोर्ट के बाद उसका भी वीज़ा अप्लाई करना पड़ा, तो उसका भी डिपेंडेंट वीज़ा है और वो सेम ही वीज़ा है जो, जो Neha का वीज़ा था।
जी।
ठीक है, तो मेनली फिर भी अभी भी जो मैं कहूँगा कि वीज़ाज में जो है काफ़ी फीस आती हैं, तो आप देख के मतलब आप डिपेंड करता है कि आप अगर अपनी फैमिली को सिर्फ एक आध महीने के लिए यहाँ ला रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप डिपेंडेंट वीज़ा पे लाएँ, आप सिर्फ टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें जो कि अराउंड सेवेंटी एटी पाउंड्स है, और उस पर ले आएँ और यहाँ पर रह सकते हैं छः महीने के लिए। अगर आप अपनी फैमिली को यहाँ रखना चाहते हैं और यहाँ पर सेटल होना चाहते हैं तो डिपेंडेंट वीज़ा आपके लिए अच्छा है।
तो आई थिंक हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। बस मैं ये पूछना चाहूंगी और कि आप यहाँ थोड़ा ट्रैवलिंग के बारे में बता दें, जो यहाँ स्टूडेंट्स नए आ रहे हैं और जो वर्किंग है वो कैसे ट्रैवल कर सकते हैं, ऑफिस या यूनिवर्सिटी जा सकते हैं।
अच्छा, स्टूडेंट्स के लिए मैं पहले बता दूंगा। तो स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट हैं उनके पासेस, जो स्टूडेंट बस पास होगा या फिर Tram पास होगा या फिर ट्रेन पास होगा, ये सब ना स्टूडेंट्स के लिए चीप डिस्काउंट रेट पे हैं। मतलब around difference is around two hundred pounds, जो नॉर्मल पर्सन और स्टूडेंट्स में डिफरेंस है वो टू हंड्रेड पाउंड्स ज़्यादा होगा एक नॉर्मल पर्सन का, तो वो उसके लिए चीप है। लेकिन यहाँ यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम में हम लोगों को, मतलब मुझे नहीं पता दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के लिए साथ क्या है, बट बसेस ने जो है एक कांटेक्ट कर रखा है यूनिवर्सिटी के साथ कि अगर वो यहाँ सैली ओक जो पास में हमारे जगह है वहाँ पर, वहाँ से सिटी सेंटर के बीच में या सिटी सेंटर से सैली ओक वहाँ तक की ट्रिप आपकी एक पाउंड है। तो आप चाहो तो या तो पास ले लो, अगर या फिर आपका जो सेंटर है जो है आप सिटी सेंटर में रहते हैं और कम्यूट कर रहे हैं आप यूनिवर्सिटी, तो वहां पर आपके एक पाउंड लगता है। नॉर्मली अगर आप बस पास ले रहे हैं पूरे रीजन में कहीं पर भी जाने के लिए, पूरे उस रीजन के लिए, तो अराउंड फोर हंड्रेड पाउंड्स में स्टूडेंट पास आ जाता है, जो कि सेम पास अराउंड सिक्स हंड्रेड या सिक्स फिफ्टी के आसपास आएगा एक नॉर्मल पर्सन का। ठीक है, और बाकी आप ट्रेन भी ले सकते हैं और बसेस भी ले सकते हैं, दूसरी प्राइवेट भी। ठीक है, अब ट्रेन में मैं कहूँगा अगर आपको पैसा सेव करना है थोड़ा, तो आप एक रेल कार्ड होता है, वो नॉर्मली ओनली थर्टी इयर्स के एज तक के लोगों के लिए ही होता है। तो नॉर्मल eighteen to twenty, sixteen to twenty five एक रेल कार्ड होता है, फिर एक twenty six to thirty rail card था जो कि मैं अभी यूज़ कर रहा था, अब अब नहीं कर सकता।
और तो वो रेल कार्ड आपको वन थर्ड आपका ऑफ दे देता है नॉर्मल टिकट्स पे, तो वो अच्छी चीज़ है कि आप उससे भी कम्यूट कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कार पे, तो मैंने पहले तो काफ़ी बस में और मैंने ट्रैम्स में, ट्रेन में, सब में सफ़र किया एज एज जब मैं स्टूडेंट था। और स्टूडेंट के बाद जब मैं वर्किंग चालू की तो उसके बाद मैंने एक कार ली। अब कार भी आप पे डिपेंड करती है कि आप कॉस्टली भी ले सकते हैं और चीप्स भी अवेलेबल है, ऐसा नहीं है कि आप सोचो कि नहीं है। तो वहाँ वो रेट भी बताऊँ तो आप मतलब काफ़ी पुरानी अगर 2010 तक की गाड़ी लेंगे तो अराउंड थाउजेंड पाउंड्स तक में आ जाएगी, ठीक है। और अब अगर आप थोड़ी नई ले रहे हैं, जैसे मैंने ली थी, मैंने उस टाइम ली थी गाड़ी जो है वो क्या नाम से हम लोगों को काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ी थी, ठीक है। अब वही आपके बजट पे है फिर से कि आप अगर लेना चाहते हैं तो आप ले लें। और कोई भी चीज़ आपको मतलब उसमें लगता है कि आपके पास नहीं है और आप नई भी लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी लोन्स अवेलेबल हैं, ठीक है। हाँ, एक बात मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, जब अब ट्रैवल की बात आ गई, आप कार ले रहे हैं, अगर लोन अप्लाई कर रहे हैं तो आप क्रेडिट कार्ड ज़रूर अप्लाई करें सबसे पहले। उससे फ़ायदा ये है कि क्रेडिट कार्ड अगर आप यूज़ करते हैं कहीं पर भी यूके में, एक तो आपने कोई नई कंपनी को पेमेंट करना है तो आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू करें, क्योंकि अगर आप डेबिट कार्ड से पे करेंगे और बाय एनी चांस वो कंपनी कोलैप्स हो जाती है कहीं पे भी, और तो वो आपको कोई पैसा नहीं देंगे वापस। लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड से पैसा वो पे कर रहे होंगे तो आपको वो पैसा रिफंड हो जाएगा, ठीक है। सेकंड बेनिफिट इसका क्या है कि आपकी क्रेडिट रेटिंग बढ़ती है। यहाँ पर यूके में क्रेडिट रेटिंग बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई भी बड़ा लोन, चाहे वो कार का हो, चाहे वो घर के लिए किसी चीज़ का हो, चाहे वो मॉर्गेज हो, कुछ भी हो, उसके लिए हम लोगों को क्रेडिट रेटिंग अपनी अच्छी रखनी पड़ती है। और वो क्रेडिट रेटिंग्स हम जो है क्लियर स्कोर, एक्सपीरियन करके वेबसाइट्स हैं, इन पे हम देख सकते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा हमारा क्लियर स्कोर होगा उतने ज़्यादा बैंक्स हमें तैयार होंगे अब पैसा देने के लिए, ठीक है। तो क्रेडिट कार्ड मस्ट है, ठीक है, वो आपको लेना ज़रूरी है, ठीक है। जो हम मुझे थोड़ा बाद में पता चला, मेरे पास क्रेडिट कार्ड था, मैं क्रेडिट कार्ड यूज़ नहीं करा मैंने, ठीक है, तो उससे मेरी क्रेडिट रेटिंग इतनी अच्छी नहीं रही थी 2016 तक। फिर उसके बाद मैंने इसे यूज़ करना चालू किया तो अब अब एक्सेलेंट आती है। तो वही मैं कहूँगा कि उसको आप यूज़ करते रहेंगे तो आपकी हमेशा ही एक्सेलेंट रहेगी और हमेशा सारे बैंक्स आपको पैसा देने के लिए तैयार रहेंगे। तो ये आप ट्रैवल के लिए आप नॉर्मली रख सकते हैं। और अगर आप कहें कि वो माइलेज, फिर फिर माइलेज पे भी डिपेंड करता है कि पेट्रोल के प्राइसेस यहाँ पे थोड़े से ज़्यादा हैं, तो यहाँ पे पेट्रोल अभी कोविड के टाइम पे तो काफ़ी सस्ता हो गया था, मतलब around one pound to one pound ten p per litre था। बट नॉर्मली जो रहता है वो वन पाउंड फोर्टी पेंस और वन पाउंड फिफ्टी पेंस के अराउंड रहता है पर लीटर, ठीक है। तो वो आपके माइलेज पे भी डिपेंड करता है गाड़ी के, और आप कितनी दूर ट्रैवल कर रहे हो उस पर भी डिपेंड करता है। पर स्टूडेंट्स के लिए अभी भी मैं कहूँगा cheapest way is to travel by bus.
सो आई थिंक हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है एंड वीडियो भी काफ़ी लंबा हो गया है। एंड इसके अलावा भी अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं वीज़ा से रिलेटेड या फिर यहाँ रहने से रिलेटेड, और अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हैं, कोई भी आप क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम फ्यूचर में इसके लिए वीडियो बनाएंगे या फिर कमेंट में ही जवाब दे देंगे। एंड
या फिर, या फिर आपके पास अगर कोई भी कॉम्प्लिकेटेड कोई भी क्वेश्चन है जो आप सोचते हैं कि हो सकता है हम लोगों के पास आंसर हो उसका, तो आप उसको हिचकिचाएं नहीं, आप पूछ लें, हो सकता है हम लोगों के पास आंसर हो, आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। क्योंकि हम, मेरे, मुझे काफ़ी कॉम्प्लिकेशन हुए थे इसमें वीज़ाज में और कहीं कहीं पे, तो हर प्रोसेस मुझे काफ़ी पढ़ना पड़ा। इवन मैंने जो है अराउंड हंड्रेड, हंड्रेड, टू हंड्रेड पेजेस की गाइड पढ़ी हुई है कि उसमें वो प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी। जैसे इसका नाम चेंज हुआ था, हम लोगों ने कुछ किया नहीं था उसकी वजह से फाइन से बचने के लिए और क्या करना पड़ा, मतलब काफ़ी चीज़ें हुई थी। तो वो अगर आपको कुछ भी पूछना हो कहीं पर भी, इवन घर खरीदने का भी प्रोसेस जो कि अब हम लोग लगभग, अ, अराउंड होने वाला है हम लोगों का ख़त्म, अ, अभी सिर्फ लीगल प्रोसीजर चल रहा है, हम लोगों की तरफ से सब कुछ क्लियर है, तो घर हम लोगों का हो जाएगा। तो वो अगर आपको मॉर्गेज अप्लाई करना है या फिर घर लेने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है या कुछ भी, अगर कोई भी सवाल है वीज़ा से रिलेटेड या फिर स्टूडेंट लाइफ से रिलेटेड या फिर कहीं किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना हो, किसी से भी रिलेटेड, आप एक बार कॉमेंट करके बताएं और उसे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे या फिर आपका आंसर वहीं पे दे देंगे।
हमें बहुत अच्छा लगेगा कि हम किसी की भी मदद कर पाए। तो लास्ट में मैं आपको कुछ टिप्स दे दूंगी, कोई भी स्टूडेंट या, अ, कोई भी यहाँ पर आ रहा है काम करने के लिए, तो बस यही टिप्स हैं कि आप यहाँ आए, बिल्कुल भी नर्वस ना हो, बिल्कुल भी हेजिटेट ना करें किसी से भी बात करने में। अगर आपको इंग्लिश में या किसी चीज में भी प्रॉब्लम होती है, बिल्कुल भी घबराएं नहीं, क्लियरली अपनी बात करने की कोशिश करें, कम्युनिकेट करें। यहाँ के लोग काफी अच्छे हैं, काफी हेल्पफुल हैं, आपकी मदद करेंगे और अपना थोड़े से मैनर्स और बिहेवियर्स में चेंजेस लाए, प्लीज, थैंक यू, और ये सब चीजें लोग यहाँ पर बहुत ही माइंड करते हैं, इसलिए इनको जरूर यूज करें। प्लीज, थैंक यू, और पूछें, स्माइल करें, बस यही छोटी मोटी, छोटी छोटी चीजें हैं। और कोई भी आप चीज कर रहे हैं तो यहाँ पर एक बार कंपेयर कर लें, या इंश्योरेंस ले रहे हैं या फिर घर ले रहे हैं रेंट पे, या फिर कोई भी चीज खरीद रहे हैं, थोड़ा सा कंपेयर करके खरीदें तो उससे आपकी थोड़ी सेविंग हो जाएगी। एंड आपको यहाँ पर आने में बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए और आप हमसे बेझिझक होकर क्वेश्चन पूछिए। तो मैं आई थिंक अब हम एंड कर देंगे वीडियो को एंड हम आपके साथ बने रहेंगे और फ्यूचर में भी हम बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बनाते रहेंगे, वीजा से रिलेटेड, डिपेंडेंट वीजा से रिलेटेड, Student visa से, मॉर्गेज से, या कोई भी जो अभी हमें लगता है कि इंपॉर्टेंट है उससे related. So bye bye Bye.
bye.